तो दोस्तों, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा एलेवेंथ के छात्र छात्रा का प्रथम मेरिट लिस्ट जारी कर दिया गया है। प्रथम मेरिट लिस्ट में जिन भी छात्र छात्राओं का नाम आया है, उनके आधार पर उनको उस विद्यालय में या महाविद्यालय या कॉलेज में जाकर नामांकन लेना पड़ेगा। जब आप उस कॉलेज में जब जाएंगे नामांकन लेने, तो उस कॉलेज या महाविद्यालय या विद्यालय में कुछ इस प्रकार का आपको नामांकन फॉर्म दिया जाएगा, जिसे आपको फिलअप करके जमा करना पड़ेगा, ठीक है। इसमें आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि इस नामांकन फॉर्म को कैसे फिलअप करना है स्टेप बाय स्टेप, किसी तरह का कोई दिक्कत ना हो, ठीक है, जिससे किसी तरह का कोई गलती ना हो, ठीक है। अगर आप इस नामांकन फॉर्म में किसी तरह का कोई गलती कर बैठते हैं तो यही आपको जो मैं बता दूं कि आगे चल के काफ़ी बड़े समस्या का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि इसमें जो भी आप डिटेल्स भरेंगे भरेंगे वही जो है ना बिहार बोर्ड को भेज दिया जाता है, जिससे किसी प्रकार का कोई अगर मिस्टेक हो गया हो, गलती हो गया हो, तो आपका फॉर्म सीधे रिजेक्ट कर दिया जाएगा, आपका नामांकन सीधे रद्द हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में आपको पूरे प्रोसेस बताने वाला हूँ कि इस नामांकन फॉर्म को एलेवेंथ के छात्र छात्राएं कैसे भरना है, किसी भी गलती बिना किए हुए किस प्रकार के भरना है। चलिए आज की इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बता देते हैं। सबसे पहले ऊपर में यहाँ पर दिया हुआ है कार्यालय प्रयोग हेतु, इसमें आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। जो भी आपके शिक्षक महोदय होंगे, जो भी आपका क्लास टीचर जो नामांकन लिए होंगे, वही आपको इसमें जो भी कुछ करना है उसको करेंगे, ठीक है। इसमें आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। हो सकता है आपके विद्यालय में कुछ अलग प्रकार के फॉर्मेट हो सकता है नामांकन का, लेकिन मैं आपको बता दूं जो भी आपकी जो जानकारी दी गई है होती है वो सारा का सारा सेम होता है, इसी प्रकार का होगा, ठीक है। तो इसलिए आपको बहुत ज़रूरी होगा समझना, जिस भी आप विद्यालय में, महाविद्यालय में, कॉलेज में नामांकन लेने जा रहे हैं तो आप आराम से जो है ना ईजी जो है ना करके आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, खुद से भर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर सत्र लिख देना। सत्र क्या होगा, तो आपका जो नामांकन होगा वो 2024 में होगा, और जो कि बोर्ड एग्ज़ाम जो इंटर का होगा वो 26 में होगा। तो दो हज़ार चौबीस से क्या लिखेंगे, तो 26 लिख देंगे, वो कुछ इस प्रकार का आपको लिख देना है। नीचे बढ़ेंगे आप, जो भी इसमें अगर आप संकाय की अगर बात किया जाए तो जो ना आर्ट्स लिए होंगे तो आर्ट्स पर टिक लगाएंगे, साइंस लिए होंगे तो साइंस पर, अगर कॉमर्स लिए होंगे तो वजनीय पर टिक लगाएंगे, ठीक है। OFSS का जो आईडी होता है वो OFSS का आईडी कहाँ होता है, तो जो भी आपके एप्लीकेशन फॉर्म है, जिस समय आप OFSS के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन किए थे, उस जो 10 डिजिट का जो कोड होता है, जैसा कि इस प्रकार का कुछ दिया होगा, चौबीस जेड डबल जीरो इस प्रकार का कुछ अंक होगा, ठीक है, जो कि आपको जो ना फोटो के ऊपर देखिएगा तो वही अंक यहाँ पर आपको क्या करना है, लिख देना है।
उसके बाद नीचे बढ़ेंगे और जो भी आपका नाम होगा, जो विद्यार्थी हैं जो एलेवेंथ का नामांकन लेने जा रहे हैं, सबसे पहले अपना नाम लिखेंगे, हिंदी में नहीं लिखेंगे, ठीक है। जो भी आपका नाम होगा पूरा सही सही शुद्ध शुद्ध करके लिखिएगा। पिता का नाम जो भी है आपका हिंदी में लिखेंगे, माता का नाम जो है उनका हिंदी में यहाँ पर लिख देना और जन्म तिथि जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो सारा का सारा यहाँ पर लिख देना है। याद रखें डेट ऑफ बर्थ जो लिखेंगे तो जिसकी मान लीजिए किसी का डेट ऑफ बर्थ एक है तो जीरो एक, उसके बाद माइनस दे देंगे, यानी कि उसका हाइफन बोलते हैं, माइनस देंगे, फिर जीरो एक और दो हज़ार छः है तो दो हज़ार छः लिख देंगे। इस प्रकार के आपको डेट ऑफ बर्थ लिख देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो ना पाँच नंबर में विवाहित है या अविवाहित है, मतलब आप मैरिड है या अनमैरिड है तो उसके बारे में यहाँ पर बताना है। अगर आप शादीशुदा नहीं है तो अविवाहित टिक पर टिक लगाएंगे, यहाँ पर लिख देंगे अविवाहित। अगर आप शादीशुदा है तो यहाँ पर शादीशुदा पर टिक लगा देंगे। लेकिन खास बात मैं आपको जानकारी ये देता हूँ कि अगर आप विवाहित पर टिक लगाते हैं तो आप अगर आप इंटर पास करते हैं तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा कोई भी जो है ना प्रोत्साहन राशि नहीं दी जाएगी, इसलिए आप अविवाहित पर ही टिक लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर छः नंबर में है जाति, जिस भी जाति से आप बिलोंग करते हैं यहाँ पर जाति लिखेंगे। कोटि है, अगर आप जनरल है, ओबीसी है, इस ईबीसी है या एससी एसटी है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको टिक लगा देना है, ठीक है, उस पर लिख देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है आठ नंबर में यहाँ पर देख सकते हैं अस्थायी पता, जो भी आपका ग्राम होगा, गांव होगा, वो गांव का नाम, पोस्ट का नाम, पोस्ट ऑफिस जहाँ होगा, थाना का नाम होगा, जिला का नाम, राज्य बिहार से आप बिलोंग करते हैं तो बिहार लिख देंगे, पिन कोड लिख देंगे और उसके बाद अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर फिलअप कर देंगे। आगे बढ़ेंगे नौ नंबर में यहाँ पर बताया जा रहा है पत्राचार का पता। पत्राचार का मतलब ये हुआ कि जो भी आपके रिलेशनशिप में जैसे माता पिता जो भी होंगे उनका यहाँ पर डिटेल्स डालना, ठीक है। तो सबसे पहले वो कहाँ रहते हैं वो उसका नाम, यानी कि गांव का नाम, वार्ड नंबर लिख देना, पोस्ट लिख देना, जिला, उसके बाद राज्य, पिन कोड, उनका मोबाइल नंबर डाल सकते हैं या अपना मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं। जो भी आपके माता पिता है यहाँ पर अभिभावक ये का पिता का यहाँ पर जो नाम डालना है और उसका मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे और यहाँ पर देखिए ग्यारह नंबर पे यहाँ पर बताया जा रहा है कि पूर्ण परीक्षा की उत्तीर्णता का विवरण। यदि आप मैट्रिक उत्तीर्ण किए हैं जिससे ओ एफ एस के माध्यम से एलेवेंथ में नामांकन लिए तो मैट्रिक का पूरा आपको विवरण देना पड़ेगा, ठीक है। जिस भी बोर्ड से आप मैट्रिक उत्तीर्ण किए पूरा बोर्ड का जो है यहाँ पर विवरण देना पड़ेगा मैट्रिक का, ठीक है। तो यहाँ पर परीक्षा का नाम, तो अगर आप मैट्रिक पास किए तो मैट्रिक लिखेंगे और विद्यालय का नाम, जिस विद्यालय से आप मैट्रिक पास किए उस विद्यालय का यहाँ पर नाम लिख दें।
कौन से बोर्ड से पास हुए हैं, ठीक है। अगर आप बिहार बोर्ड के छात्र हैं तो सिंपल यहाँ पर लिखना B S E B, capital letter में लिख देना बी एस ई बी। अगर आप अदर बोर्ड से आते हैं, आई सी एस सी या सी बी एस ई या स्टेट बोर्ड से आते हैं तो यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर जो कि आपके एडमिट कार्ड में या तो आपके जो ना रजिस्ट्रेशन कार्ड में दिया होगा, पंजीयन संख्या जिसको कहते हैं, तो वहाँ पर ये आपको फिलअप कर देना है। किस वर्ष मैट्रिक उत्तीर्ण किए वो लिखना है, इसके बाद यहाँ पर भी वही लिखना है, और कितना अंक आप प्राप्त किए हैं वो लिखना है। उसके बाद जो है ना कितना प्रतिशत आपका अंक आया वो लिखना है, ठीक है। और उसके बाद जो आप प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हुए या द्वितीय श्रेणी से या तृतीय श्रेणी से फर्स्ट सेकंड थर्ड आया मैट्रिक में, तो उसका ब्यौरा यहाँ पर देना है। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बारह नंबर में नामांकन का विशेष दवा प्रमाण पत्र सहित यदि कोई हो प्रमाण पत्र तो संलग्न करे, मतलब कहता है कि अगर नामांकन का कोई भी रसीद हो, ठीक है, तो उसके साथ जो है ना यहाँ पर अटैच कर देना है, ये आपको बोलना है, ठीक है। उसके बाद ये ना अनुसूचित जाति है, अगर अनुसूचित जनजाति है, पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से पिछड़ा, महिला, विकलांग है या सही सैनिक है, तो उस सब के बारे में यहाँ पर आपको बताना है, ठीक है। अगर आप है तो बता सकते हैं, नहीं है तो अन्यथा इसे छोड़ सकते हैं, ठीक है। अगर आप ये है तो तभी जाकर ये फॉर्म डालना है, अगर आप नहीं है ये सब में कोई तो आप नहीं डाल सकते हैं। पाठ्य पाठ्येतर कार्यों में अभिरुचि का उल्लेख प्रमाण पत्र संलग्न करें, ठीक है। आप जिस भी विद्यालय से मैट्रिक उत्तीर्ण किए हैं तो जो भी आपका जो है टीसी दिया होगा, ठीक है, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, वो एसएलसी या टीसी, ठीक है, तो उसको यहाँ पर वो लगा देना है, उसका फ़ोटो को भी लगा सकते हैं या ओरिजिनल भी लगा सकते हैं। इंटरमीडिएट कक्षाओं के लिए विषय, अब जो भी विषय आप पाँच को जो विषय रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। जैसे भाषा नंबर वन में अगर आप हिंदी रखना चाहते हैं तो हिंदी रख सकते हैं, ठीक है। जो छात्र उर्दू रखना चाहते हैं तो उर्दू रख सकते हैं, जो छात्र मैथिली रखना चाहते हैं तो मैथिली रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद द्वितीय में अगर मान लीजिए कोई छात्र हिंदी रख रहा है, ठीक है, अगर वो जो है ना इंग्लिश रखना चाहते हैं तो यहाँ पर इंग्लिश रख सकते हैं, अगर हिंदी रख रहा है यहाँ पर, अगर उर्दू रखना चाहते हैं तो यहाँ पर उर्दू रख सकते हैं। तो इस तरह से आपको है ना दो विषय यहाँ पर चुन लेना, बाकी बात तीन विषय का यहाँ पर आपको नाम लिख देना। अगर आपको ऐच्छिक विषय लेना तो यहाँ पर उसका नाम लिख देंगे। आधार नंबर यहाँ पर अपना डालेंगे, ईमेल आईडी जो भी है आपका यहाँ पर डालेंगे, बैंक खाता का जो है ना अकाउंट नंबर डालेंगे, बैंक का नाम डालेंगे, आईएफएससी कोड जो है ना बैंक में दिया होगा, ठीक है, ग्यारह डिजिट का होता है वो डाल लेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो शपथ पत्र दिया गया है उसको पूरी तरीके से पढ़ लेना है। अभिभावक का हस्ताक्षर जो भी आपके माता पिता है उनका यहाँ पर सिग्नेचर करा लेना है। उसके बाद जो है ना जो भी कैंडिडेट है जो एलेवेंथ में नामांकन कराने गए हैं, जो इस बार आवेदन किए हैं समझिए तो वो आवेदक का हस्ताक्षर होगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको कुछ नहीं करना क्योंकि ये कार्यालय उपयोग के लिए है, तो इसमें आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। तो इतना भरने के बाद जो है ना इसमें आपके जो भी नामांकन कराए जाएंगे तो जो भी हेड मास्टर होंगे यहाँ पर पूरा फॉर्म फिलअप करने के बाद जो है ना आपको ये रसीद दे दिया है। इस रसीद को आपको बेहतरीन तरीके से संभाल कर रखना है ताकि किसी तरह का जो ना आपको कोई परेशानी नहीं हुई, क्योंकि इसी रसीद के अनुसार जो ना जब एलेवेंथ का जो रजिस्ट्रेशन कराने जाएंगे तो आपको यही रसीद दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके आधार पर मैंने आपको पूरा का पूरा बता दिया हूँ कि किस प्रकार आप नामांकन फॉर्म कॉलेज का भर सकते हैं। और यहाँ पर एक फ़ोटो लगता है, फ़ोटो आप चिपका लेंगे, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं इसका क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको गूगल में जाना है और जो इस चैनल का नाम है आपको सर्च करके लिखना है, ठीक है। चाहे आप फर्स्ट मेरिट लिस्ट में आपका नाम आया, सेकेंड मेरिट लिस्ट या थर्ड मेरिट लिस्ट, इससे कोई मतलब नहीं, सभी विद्यार्थी के लिए सेम फॉर्म होता है। इसलिए यहाँ पर देखिए point of study S T M dot com लिखा रहेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए लेटेस्ट अपडेट में ही लिखा हुआ है Bihar board inter merit list जारी 2024, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। नीचे बढ़ेंगे और सारी जानकारी दिया गया है। यहाँ आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा जो जारी किया गया था उसके बारे में यहाँ पर बताया गया। नीचे बढ़ेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको जो है ना और नीचे बढ़ना है, उसके बाद और नीचे बढ़ेंगे और यहाँ पर लिखा हुआ देखिए Bihar board eleventh F S S के जो है दो हज़ार चौबीस क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, ठीक है। इसमें यहाँ आप देख सकते हैं। पहला में इंटर मेरिट लिस्ट का फोटोकॉपी, जिस भी जो है ना इंटर मेरिट लिस्ट जो अभी प्रथम मेरिट लिस्ट जो सूची में जारी हुआ है उसको डाउनलोड करके उसका फोटोकॉपी करा लेंगे। दसवीं अथवा समक्ष परीक्षा का अवबंधिक प्रमाण पत्र यानी कि मूल प्रमाण पत्र ले सकते हैं। दसवीं कक्षा का अंक पत्र ले सकते हैं यानी कि मार्कशीट ले सकते हैं। दसवीं परीक्षा जिस विद्यालय से उत्तीर्ण किया उस विद्यालय का चरित्र प्रमाण पत्र जो यानी कि आचरण प्रमाण पत्र ले सकते हैं। उसके बाद जो है ना यहाँ पर अगर आप मैट्रिक परीक्षा किसी अन्य बोर्ड से किए हैं तो आपको माइग्रेशन लगेगा, ठीक है। उसके बाद शिक्षण संस्थान का निर्धारण शुल्क जो भी आपके विद्यालय में जिसमें विद्यालय में आपका नामांकन होने जा रहा है उसका जो शुल्क है वो लगेगा। पासपोर्ट रंगीन फोटो लगेगा। यही सब डॉक्यूमेंट्स आपको आधार कार्ड सब लगेगा, पासबुक सब लगेगा, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। नीचे बढ़ेगा अगर आप अगर मेरिट लिस्ट डाउनलोड नहीं किए हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है फर्स्ट मेरिट लिस्ट, यहाँ पर चेक लिखा हुआ है, क्लिक here लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बार कोड डालेंगे, जो कि आपको मैंने आपको पहले ही बता दिया कि चौबीस जे और इस तरह से जो है ना टोटल दस अंक का होता है, यहाँ पर आपको डाल देना है, ठीक है।
जो भी उस एप्लीकेशन में जब एप्लीकेशन फॉर्म भरे थे उसमें मोबाइल नंबर दिए होंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे, इस कैप्चर को नीचे भरेंगे और यहाँ पर देखिए इस सब कैप्चर को यहाँ पर भर देंगे और प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप इंटीमेशन लेटर डाउनलोड कर सकते हैं। तो यदि आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपसे धन्यवाद।